हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं elvish yadav का जीवन परिचय, जिसे बेल वीडियो कहा जाता है। सोशल मीडिया पर उनकी वीडियो काफी मशहूर है। वो अपने स्कूल के दिनों से ही लोगों को हंसाना पसंद करते थे। वो अपने सभी दोस्तों को हंसाकर उनका मनोरंजन करता था। उन्होंने सबसे पहले अपने कैरियर की शुरुआत साल 2015 से आशीष चंचलानी और हर्ष बेनीवाल जैसे यूट्यूब वीडियो से कॉपी करके की थी। 19 मई 2016 को इनोवेशन ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो अपलोड किया जो लाइक बेस पर था। इनोवेशन ने आशीष चंचलानी और हर्ष बेनीवाल की नकल करते हुए बैले बनाना शुरू किया। उन्हें इंस्टाग्राम पर ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिला, जिसके चलते उन्होंने फेसबुक पर वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिया। फेसबुक पर उनकी वीडियो को भी ज्यादा सफलता मिली। फिर भी उनकी मां ने उनकी मदद की ताकि उनका बेटा सफल हो सके। उन्होंने स्क्रिप्ट लिखने और कैमरे के लिए बहुत मदद की है। elvish yadav यूट्यूब कर या वो पहले दूसरे सोशल मीडिया पर वीडियो डालता था, लेकिन किसी ने कहा कि आप इसे यूट्यूब पर डालना शुरू कर दें, यहां से आपको ज्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। पहले यादव मस्खरा बनना चाहते थे। तीन प्रांत वीडियो डालने के बाद भी उन्हें कोई अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला। इस वजह से वह अपने दोस्तों से कहता था कि मैं अब वीडियो बनाना बंद कर देता हूं। उसके दोस्त अवनीश ने कहा कि तुम एक आखिरी कोशिश करो। बाद में उसने वेस्ट फ्रेम्स गुड फ्रेंड नाम का वीडियो बनाया तो वीडियो वायरल हो गया। इसके साथ ही उन्होंने इसके चारों ओर वीडियो बनाकर अपलोड कर दिए। यह उनकी सफलता की पहली सीढ़ी साबित हुई क्योंकि उनके सभी वीडियो को खूब पसंद किया जा रहा था। उसके बाद उसने अपनी टीम बनाई और जिसने उसके दोस्त भी शामिल थे, वो वीडियो बनाने में उनकी मदद करता है। उन्होंने अपनी टीम के साथ साथ परिवार का भी सहारा लिया और प्रांत चैनल की शुरुआत की, जिसे काफी सब्सक्रिप्शन मिल चुका है। 14 सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे के दिन गुरुग्राम, हरियाणा में elvish yadav का जन्म हुआ था। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा गुड़गांव की एमिटी इंटरनेशनल स्कूल से ली हुई है। उसके पश्चात उन्होंने अपने कॉलेज का अभ्यास दिल्ली की हंसराज कॉलेज से बीकॉम की उपाधि हासिल की हुई है। वो अपनी पढ़ाई में बहुत ही होशियार किस्म के बच्चे थे, जिसके चलते उन्होंने अपनी ट्वेल्थ की कक्षा की परीक्षा में चौरानवे प्रतिशत मार्क्स से उत्तीर्ण हुए थे। फैमिली में उनके पिता का नाम राम अवतार यादव, वो एक कॉलेज में लेक्चरर है। माता का नाम सुषमा यादव, वो अपने परिवार को संभालती है, यानी एक गृहिणी है। elvish yadav फिलहाल अभी गुड़गांव, हरियाणा में रहते हैं और वो एक हिंदू परिवार से बिलोंग करते हैं। परिवार को बहुत प्यार करते हैं। youtuber बनने में उनके परिवार ने उन्हें बहुत सपोर्ट किया है। अपने शुरुआती जीवन में elvish yadav youtuber पर अपनी फनी वीडियोज डालते थे, जिसे वाइन्स वीडियो कहा जाता है। उनकी वीडियो सोशल मीडिया बहुत फेमस हुआ करते हैं। उन्हें अपने स्कूली दिनों से ही लोगों को हंसाना अच्छा लगता था। वह अपने सभी दोस्तों को हंसाकर एंटरटेन किया करते थे। उन्होंने सबसे पहले 2015 की साल से आशीष चंचलानी और हर्ष बेनीवाल जैसे youtuber के वीडियो से कॉपी करके अपना करियर स्टार्ट किया था। 19 मई 2016 के दिन एल्विश ने अपने इंस्टाग्राम पर वीडियो अपलोड की जो लेग बेस पर थी। आशीष चंचलानी और हर्ष बेनीवाल की कॉपी करते हुए एल्विश ने वाइन्स बनाना स्टार्ट कर दिया था। उन्हें इंस्टाग्राम पर ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं मिला, जिसके चलते उन्होंने फेसबुक पर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट किया था। फेसबुक पर भी उनके वीडियो को ज्यादा कुछ सफलता नहीं मिली थी। फिर भी उनकी मां ने उन्हें हेल्प की जिससे अपना बेटा सफल हो सके। उन्होंने स्क्रिप्ट लिखने एवं कैमरा के लिए बहुत सहायता की है।
वो पहले दूसरे सोशल मीडिया पर वीडियो डालते थे, मगर किसी ने बताया कि तुम यूट्यूब पर डालना शुरू करो, तुम्हें यहाँ से ज़्यादा रिस्पॉन्स मिलेगा। पहले elvish yadav प्रैंकस्टर बनना चाहते थे, मगर तीन प्रैंक वीडियो डालने के बाद भी उन्हें कोई भी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला था। उसके कारण वो अपने दोस्तों को ऐसा कहते थे कि मैं अब वीडियो बनाना बंद कर देता हूँ। उनके दोस्त अवनीश ने कहा कि तुम एक लास्ट कोशिश कर लो। बाद में उन्होंने बेस्ट फ्रेंड्स गुड फ्रेंड नाम की एक वीडियो बनाई थी। वो वीडियो वायरल हुई। उसके साथ ही उन्होंने उसकी चार और वीडियो बनाई और अपलोड कर दी। यह उनकी सफलता की पहली सीढ़ियां साबित हुई, क्योंकि उनकी सभी वीडियो को बहुत ही पसंद किया जाने लगा था। उसके पश्चात उन्होंने अपनी एक टीम बनाई और जिसमें उनके दोस्त शामिल थे, वो उन्हें वीडियो को बनाने में सहायता किया करते हैं। उन्होंने अपनी टीम के साथ परिवार का भी सपोर्ट लिया और प्रैंक चैनल शुरू किया, जिन्हें बहुत सब्सक्राइब मिले हैं। फिर उसके बाद इन्होंने एटीट्यूड वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया, जिससे ये बड़े youtuber बन गए। elvish yadav का जीवन परिचय कैसा लगा कमेंट करिए।